तो इस वीडियो में मैं आपके साथ अपने सोफ़े का क्विक मेकओवर करने वाली हूँ। अगर आपका सोफ़ा भी इस तरह है कि उस पर कवर जो है आपको पसंद नहीं है या सोफ़े का कलर पसंद नहीं है तो आप फटाफट से ये तीन आइडियाज़ यूज़ कर सकते हैं। दो आइडिया में तो आपको बिल्कुल भी कोई सिलाई नहीं करनी है, कोई कटिंग नहीं करनी है। तीसरे वाले आइडिया में आपको सिलाई करनी है तो बहुत इजी तरीके से मैं बताऊंगी Sofa throw बनाना। लेकिन सबसे पहले मैं पुराने पर्दे का यूज़ करने वाली हूँ। ये मेरा सोफ़ा है और ये है मेरे पास एक पुराना पर्दा जो पड़ा हुआ था और इसका यूज़ मैं नहीं कर रही हूँ। उस पर से ऊपर से रिंग मैंने निकाल दी है कट करके और इस आ, ये वेलवेट का है तो इसका यूज़ कर रही हूँ। इस तरह का कोई भी आपके पास मल्टी कलर का पर्दा पड़ा है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको बस इजीली मैंने कट नहीं किया है ताकि किसी और DIY में या फिर किसी और चीज़ में मैं इसका यूज़ कर पाऊँ, तो मैंने इसको कट नहीं किया है। सिंपली पर्दा को लिया है मैंने और पर्दे को इस तरह से उठा करके सोफे के पीछे आप टक कर दीजिए, बहुत आराम से ये टक हो जाता है। तो यहाँ देखेंगे इस तरह से मैंने इसको सेट कर दिया है। पीछे की तरफ थोड़ा सा मैंने आनी, आ, टक किया है और बाकी सब मैंने साइड साइड में थोड़ा थोड़ा छोड़ा है। ये स्ट्रेचेबल है तो आराम से बहुत अच्छे से ये टक हो जाएगा। अगर आपका कपड़ा जो है वेलवेट का है तो बहुत आराम से हो जाएगा। अदरवाइज़ मैं नेक्स्ट जो है बेडशीट से भी बता रही हूँ आपको, नेक्स्ट वाला जो है उसमें भी आप देखेंगे तो बहुत आराम से ये हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको टक करने के लिए मैंने एक बड़ा स्पून लिया है और ऐसे इसको बहुत आराम से आप अंदर की तरफ इसको आप सेट कर दीजिए, हल्का हल्का ऐसे डाल के, तो ये स्लिप नहीं करेगा और वहाँ पे ये अपनी जगह पे बराबर बैठेगा। तो पहला जो तरीका मैंने शेयर किया है आपके साथ वो पुराने पर्दे का है। आप रिंग को कट करना चाहें तो कट कर सकते हैं, अदरवाइज़ ऊपर से आप फोल्ड कर दीजिए और फोल्ड करने के बाद रिंग को हटाइए मत, वैसे ही छोड़ दीजिए और इस तरह से आप इसको पर्दे को ऐसे पूरे सोफे पे आप सेट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने पूरा पर्दे को ऐसे सेट कर लिया है। अब आप एक बार इसका लुक देख सकते हैं। यहाँ पे ऊपर की तरफ देखिए पूरा का पूरा इसका लुक फटाफट चेंज हो गया है। तो ये पहला तरीका है जिसको मैंने पर्दे से हाइड किया है। दूसरे तरीके में मैं यहाँ पे दो तरह का कपड़ा ले रही हूँ। कपड़ा कम था तो मैंने बीच से ज्वाइंट कर दिया है इसको। तो दो शेड का कपड़ा है और ये छोटे वाले जो सिंगल सीट का आ, होता है ना उसके लिए बना रही हूँ। मैंने कई ऑनलाइन साइट पे देखा है तो Sofa throw आ, मैंने देखा तो बहुत कॉस्टली है, एक हज़ार डेढ़ हज़ार का। तो मैंने सोचा इस तरह से पुराने कपड़े से या फिर नए कपड़े से पुरानी बोरी या आ, चादर का यूज़ करके हम बना सकते हैं इसको। तो थिकनेस देने के लिए आप चादर यूज़ कर सकते हैं, बोरी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसको बकरम का यूज़ कर रही हूँ। पेस्टिंग बकरम जो आता है उसका मैं यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप पुरानी चादर का यूज़ कर सकते हैं इसको थिक करने के लिए, या फिर आप बोरी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने दो शेड का कपड़ा लिया है, इस तरह से मैंने नाप लिया था सिंगल सीट पर, और ऊपर से मैं ये वाला ग्लू वाला बकरम यूज़ कर रही हूँ। ये प्रेस करने से चिपक जाता है और बरा, बराबर जो है आप बड़े आराम से सिलाई कर पाते हैं इस पर। तो बस इसको रख लीजिए, जिधर स्मूथ साइड है इसको ऊपर की तरफ रखना है, रफ साइड नीचे की तरफ रखना है, और उसके बाद से सेट करते हुए आपको प्रेस इस पर चला देना, जिससे कि ये बहुत अच्छे से चिपक जाएगा। तो ऐसे सेट कर लिया मैंने सिंगल कपड़े पे, और उसके बाद से मैं इस पर इस तरह से स्प्रेड करते हुए प्रेस को चला रही हूँ ताकि ये पूरी तरफ से ये चिपक जाए। ऐसे ही कर लेंगे और ये देखिए ये प्रॉपर चिपक गया है। बस ये कर लेंगे। उसके बाद से थोड़ा मोड़ा जो बचा है उस पर भी मैं इस पर प्रेस कर लूँगी। अब क्या करना है कि इस पर मैंने दूसरा वाला सेट कर लिया है और करीबन टू एंड हाफ इंच देते हुए मैं इस पर इस तरह से मार्किंग कर रही हूँ। आप दो इंच पर भी मार्किंग कर सकते हैं, ढाई इंच पर भी कर सकते हैं। तो ऐसे सीधा सीधा मैंने मार्किंग किया है। उसके बाद से पहले हम वर्टिकल करेंगे फिर हॉरिजॉन्टल करेंगे। तो ऐसे वर्टिकल में पूरा हम ऐसे दो दो इंच या ढाई ढाई इंच जो भी आप लेना चाहें वो लेकर के इस तरह से मार्किंग कर लें और उसके बाद से फिर हम इधर से भी कर लेंगे। तो ऐसे रख के ये देखिए ढाई इंच पे मैं कर रही हूँ। तो ऐसे करके स्क्वायर बना लेना है। इससे क्या होगा ना कि काफ़ी अच्छा ये दिखने में लगेगा, बाकी इसकी थिकनेस भी बहुत अच्छी रहेगी। और सोफ़ा अगर बहुत स्लिपरी है या बच्चों वाला घर है तो वो स्लिप नहीं करता है इस तरह का कवर या थ्रो। तो ऐसे आप कर लीजिए और निशान लगाने के बाद हल्का कर लीजिए निशान ताकि आपकी मशीन ख़राब ना हो। तो मैं थोड़ा-थोड़ा इसको निशान को मिटा करके कम कर रही हूँ। इतना कम करना है कि बस सिलाई में दिखे और उस पर इजी हम सिलाई लगा पाएँ। तो बस हल्का कर लें ऐसे। करने के बाद अब इस पर हम सिलाइयाँ लगाएंगे। तो जैसे कि जो दो कलर मैंने कपड़े का चूज़ किया है वही दो कलर के मैंने थ्रेड लिए हैं। नीचे की तरफ मैं ऑरेंज लगाऊंगी, ऊपर की तरफ मैं ग्रीन लगाऊंगी। इस तरह से आप नीचे की तरफ ऐसे भरिएगा और ऊपर की तरफ जैसे भी आपका कपड़ा है वैसे ही नीचे की तरफ रखिएगा और ऊपर की तरफ रखिएगा, तो सेम सेम कलर वो आ जाएगा। तो बस ऐसे लगा के खड़ी खड़ी सिलाइयाँ लगानी है हमें और इस तरह से इसको बना लेना है। तो यहाँ पे इसको रेडी कर लिया है। उसके बाद से दो इंच की पट्टियाँ मैंने पूरे चारों तरफ लगा दिए हैं। तो इस तरह से मैंने इसको रेडी किया है। और ये देखिए, आप चाहो तो इसमें और भी सिलाइयाँ लगा सकते हैं क्रॉस करके। मैंने बस स्क्वायर स्क्वायर बनाकर इसको लगाया है। अब ये दोनों साइड से दो कलर का है, मतलब एक साइड से ग्रीन है और एक साइड से ऑरेंज है, तो आप दोनों साइड इसका यूज़ कर सकते हैं। या फिर आपको लुक चेंज करना हो तो आप कभी ग्रीन लगा सकते हैं, कभी ऑरेंज लगा सकते हैं। और अगर आप चेक करेंगे ना तो हज़ार डेढ़ हज़ार के ये Sofa throw बनते हैं। आप आराम से बाहर से कपड़ा ले आइए और बहुत इजी से इसको बना सकते हैं। अगर दोनों साइड आप दो कपड़ा यूज़ कर रहे हैं तो बीच में थिकनेस के लिए आपको कोई एक्स्ट्रा बीच में कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने तो इसमें बकरम डाला है, लेकिन आप बिना बकरम के भी इसको बना सकते हैं। इसके साथ ही आप बैक कवर भी इसका बना सकते हैं और सीट कवर भी बना सकते हैं। तो बहुत इजी तरीके से ये चीज़ आप Sofa throw घर पे ही बना सकते हैं। तो तीसरे आइडिया में मैं यहाँ पे एक सिंगल दीवान बेड का जो है बेडशीट यूज़ कर रही हूँ मैं। तो ये सोफ़े से बड़ी होगी। तो पहले मैं इसका साइज़ नापूंगी, मैं इसको कटिंग नहीं करूंगी। अगर अचानक से कोई मेहमान आ रहे हैं आपके यहाँ पे, सोफ़ा आपका गंदा पड़ा हुआ है या कवर उसका अच्छा नहीं है, तो आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो जितने भी एक्स्ट्रा बेडशीट है उसको मैंने यहाँ से ऊपर से सबसे पहले फोल्ड किया है, क्योंकि ऊपर की तरफ भी ये एक्स्ट्रा है और साइड में भी ये एक्स्ट्रा है। तो ये दोनों तरफ हम ऐसे एकदम बराबर इसको बिठा लेंगे। ऐसे देखिए, ऐसे सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद इसको हम फिर से एक बार और फोल्ड कर देंगे, जिससे ये ऊपर भी फोल्ड हो गया और साइड में भी फोल्ड हो गया। इसी तरह से बिठाने के बाद हाथ से प्रेस कर लीजिए। प्रेस करके हम यहाँ की तरफ, नीचे की तरफ जहाँ से चारों पीसेस इसके पकड़ में आए, वहाँ पे हम एक सेफ्टी पिन का यूज़ करेंगे। तो एक सेफ्टी पिन ले लीजिए और अंदर की तरफ ऐसे इसको सिक्योर कर लेंगे सेफ्टी पिन से। तो ये खुलेगा नहीं मुड़ा वाला पार्ट। अगर बच्चे इस पर जंप भी कर रहे हैं या बैठने में आपका सोफ़ा जो है आ, ऐसा फैब्रिक है कि स्लिप करके इसका आ, जो है कवर निकल आता है, तो ऐसे नहीं निकलेगा सेफ्टी पिन से। तो ऐसे इसको इस तरह से सेट कर लीजिए। उसके बाद से हम इनको टक करके पूरी तरफ हम कर लेंगे। आप चाहो तो एक साइड में सारे जितने भी एक्स्ट्रा पार्ट हैं बेडशीट के वो एक साइड में कर सकते हैं, या फिर आप दोनों साइड में बराबर थोड़ा-थोड़ा मोड़ दीजिए, दोनों साइड में आप सेफ्टी पिन लगा दीजिए। तो यहाँ पे एक साइड हो गया है, मैं दूसरी साइड भी इसको इसी तरह से सेट कर लूँगी। ऊपर की तरफ करने के बाद हम इसी तरह से नीचे की तरफ एक सेफ्टी पिन का यूज़ करेंगे। तो उसी तरह से जितना हमने इसको मोड़ा था उतना ही मोड़ करके हम यहाँ पे एक बॉर्डर के ऊपर इसके एक सेफ्टी पिन यूज़ और करेंगे ताकि यहाँ से भी ये सिक्योर रहे और नीचे से कोना जो बाहर निकल आता है, लटकता है, वो लटकेगा नहीं इससे। तो इधर एक साइड में दो सेफ्टी पिन मैंने यूज़ की है और इस तरह से यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे ऐसे टक कर दिया इसको मैंने। तो यहाँ देखेंगे इसका फाइनल लुक, फटाफट मैंने इसको चेंज कर दिया, पूरा का पूरा मेकओवर हो गया आ, सोफ़े का। बिफोर एंड आफ्टर मैं यहाँ पे लगा दे रही हूँ, आप देखेंगे तो कितना अच्छे से ये फटाफट इस बेडशीट से इसका सोफ़े का जो लुक है वो चेंज हो गया है। कोई भी अचानक से आपके घर में मेहमान आ रहा है या कोई त्यौहार है आपके घर में या फिर कुछ भी आपके यहाँ पार्टी वगैरह है और आपका सोफ़ा का कलर ऐसा है जो आपको नहीं अच्छा लग रहा है या सोफ़ा गंदा है, कवर नहीं साफ़ है, तो आप इस तरह से किसी भी बेडशीट से आप इस तरह से कवर कर सकते हैं। यहाँ पे आ, दीवान बेडशीट थी तो इसके आ, जो और भी पिलो कवर थे मैंने इसको लगा दिए हैं और इसका लुक बहुत अच्छा लग रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही और आइडियाज़ के लिए आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। Thank you, bye.